नमस्कार, ShishuWorld में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रिया और आज हम बनाएंगे सेब और लौकी की प्यूरी। ये शिशुओं के लिए है और इसे आप लगभग सात महीने की एज से बच्चे को दे सकते हैं, जब आपका बच्चा नॉर्मल सिंगल प्यूरी खाना शुरू कर चुका हो। तो यहाँ हमने ये सेब को हम काट रहे हैं, दोनों ही लौकी और सेब बराबर मात्रा में हमने लिए हैं और हम उनको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट रहे हैं। ये प्यूरी बहुत ही पौष्टिक है और जो अगर आपको लगे कि आप किस तरह से बच्चे को सब्ज़ी दे सकते हैं, जैसे लौकी जो कि बहुत ही हल्की होती है, पचाने में बहुत आसान है और बच्चों के लिए बहुत ही पौष्टिक है, तो आप ये इस रेसिपी को इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे हमने इस लौकी को उसी तरीके से काटा है जैसे हमने सेम साइज़ के पीसेस में जैसे सेब काटे थे, हमने काट लिया है। अब हम अपना एक कुकर ले लेंगे, एक छोटा साइज़ का कुकर यूज़ कीजिए हमेशा बच्चे का खाना बनाने के लिए, आप ज़्यादा बड़ा नहीं यूज़ कर, अ, करना की कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि क्वांटिटी बहुत कम होती है। तो हमने दोनों चीज़ें इसमें डाल दी। थोड़ा सा पानी डालेंगे। सेब और लौकी दोनों में ही काफ़ी पानी की मात्रा काफ़ी होती है, तो इसलिए ज़्यादा पानी डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, उनका अपना पानी ही बहुत है जिसमें ये पक जाएंगे। इसमें कोई नमक, कोई सीजनिंग नहीं डालेंगे क्योंकि ये फर्स्ट फूड की तरह हम बना रहे हैं और बहुत ही छोटे बच्चों के लिए बन रहा है। तो अब इसे बंद करके हम तीन से चार सीटी होने तक पका लेंगे। अब हमारा ये पक चुका है, इसे खोल के देखते हैं। सो, तीन से चार सीटियों के बाद आप देख सकते हैं बिल्कुल गल चुका है, ज़्यादातर पानी भी एब्जॉर्ब हो गया है और इसको आप आराम से एक चमचे की सहायता से मैश कर सकते हैं। मगर क्योंकि हम ये बहुत छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं, हम इसको एक अच्छी प्यूरी बना देंगे। तो इसको निकाल लीजिए बाहर। इसको एक कांटे की सहायता से, अगर आप मैश करना चाहें तो आप कांटे की सहायता से मैश कर लीजिए, जैसे मैं यहाँ पे कर रही हूँ। और अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है और अभी मैश नहीं खाता है तो आप एक ब्लेंडर की सहायता से या मिक्सी की सहायता से इसको एक पतली प्यूरी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे अब सब कुछ एक जार में डाल रहे हैं और कोई एक्स्ट्रा पानी की ज़रूरत नहीं है, इसमें बहुत पानी होता है। बस इसको आप जितना पतला या घना आपको चाहिए आप उस हिसाब से इसको पीस लीजिए और हमारी प्यूरी तैयार है।
बहुत ही बढ़िया बनी है और क्योंकि इसमें सेब की थोड़ी सी मिठास होती है, बच्चे को ये बहुत पसंद आएगी और बहुत ही न्यूट्रिशियस है। आप इसको चाहे तो चावल के साथ भी मिला सकते हैं, दाल के साथ भी मिला सकते हैं, जिस किसी भी और रेसिपी में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, सीरियल में भी डाल सकते हैं। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो इसे वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you very much. हम आपसे फिर मिलेंगे बहुत जल्द।